तो जैसा कि हम सबको पता है कि अभी सितंबर के महीने में सबको मोबाइल फ़ोन पे मैसेज आ रहा है और मैसेज है रिलेटेड टू ARREAR. जो ARREAR का है, जो दो महीने का ARREAR है, जो आपका बढ़ा हुआ पेंशन है, उसके लिए सारे पेंशनर्स को मैसेजेस आ रहे हैं। अब ऐसे में जिन पेंशनर को मैसेज आया है उनमें से कुछ पेंशनर्स का ARREAR गलत है, यानी कि कहने का मतलब यह है कि उन कुछ पेंशनर्स को ARREAR बिल्कुल तरीके से, बिल्कुल गलत तरीके से मिला है। तो अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि आखिर ARREAR कम क्यों मिला है, तो उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। वीडियो काफ़ी छोटा होगा इसलिए शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और एक चीज़ का रिक्वेस्ट हमेशा की तरह इस बार भी आपसे करूंगा कि अगर आपने अभी तक ATH India channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, सो that ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलते रहे। क्योंकि यहाँ पर देखिए हमने पहले भी बहुत सारे वीडियोस बनाए कि प्री मेच्योर रिटायरमेंट जो पीएमआर वालों हैं उनका A R O R O P three में फ़ायदा क्यों नहीं मिल रहा है। सितंबर की पेंशन के बारे में बताया था, D A D R fifty three percent एक साथ मिलेगा, सितंबर का पेंशन हंड्रेड परसेंट बढ़ के मिलने वाला है। सारे टॉपिक्स पे हमने बहुत ही डिटेल्ड में स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है आपको, और हमेशा हमारी यही कोशिश रहती है कि आपके साथ सही और सटीक जानकारी शेयर करें, इसलिए आप ATH India channel को फॉलो कर सकते हैं। एनीवे, अब आते हैं हम अपने टॉपिक पे जो कि है ARREAR से रिलेटेड। देखिए इसका ना एक सॉल्यूशन आपको पता होना चाहिए पेंशनर्स को कि अगर कुछ पेंशनर्स को मैसेजेस आ रहे हैं और उनका ARREAR उनको गलत मिल गया है तो ARREAR कम क्यों मिल रहा है, इस चीज़ को समझ लीजिए। देखिए ये जो ARREAR कम मिलने का प्रॉब्लम है ना, ये बेसिकली आया है आपके PPO से, यानी कि अगर आपके PPO में कुछ प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आपका ARREAR जो है वो आपको कम मिलेगा। तो ये मत समझिए कि ARREAR आप, आपको ही सिर्फ कम दिया जा रहा है। देखिए अब होता क्या है ना कि सर्विस एलिमेंट रिवाइज्ड हो जा रहा है OROP3 के अकॉर्डिंग, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बट प्रॉब्लम कहाँ पे है कि आपका जो कुछ अगर डिसेबिलिटी पेंशन वगैरह बन रहा है वो प्रीवियस OROP2 के अकॉर्डिंग ही कैलकुलेट हो रहा है। तो ऐसे में आप क्या करेंगे, तो आपको प्रॉपर ARREAR तो नहीं मिल पाएगा। इस चीज़ को समझ लीजिए, मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताता हूँ कि आपका जो रिटायरमेंट का सर्विस एलिमेंट रिवाइज्ड है वो OROP3 के अकॉर्डिंग है, लेकिन अगर डिसेबिलिटी पेंशन वो OROP2 के अकॉर्डिंग अगर आपको मिल रहा है तो ऐसे में इसका सॉल्यूशन क्या निकल सकता है। तो यहाँ पर ना आपको कंप्लेन लॉन्च करना पड़ेगा और कंप्लेन आपको Sparsh को भी एक कॉपी देना पड़ेगा। और आप ना इसके लिए आप जस्ट, मैंने हमेशा आपको बताया, देखिए इसीलिए मैं आपको प्रैक्टिकली आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर हम sparsh pension portal को ओपन करेंगे, sparsh pension portal open कैसे होता है ये आपको पता ही है, sparsh dot defence pension dot G O V dot in, ये sparsh pension portal का ऑफिशियल वेबसाइट है, हम सबको पता है इसके बारे में।
अब जब आप नीचे आएंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखिए अभी आप ओके करके जब नीचे स्क्रॉल करते हैं तो ये देखिए Sparsh Pension Portal के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही यहाँ पर ना हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है। ये ये बहुत ही सिंपल तरीके से कोई भी पेंशनर्स आए one eight double zero one eight zero five three two five, मैं हमेशा इस चीज़ को प्रमोट करता हूँ। और देखिए मैं इसीलिए कोशिश करता हूँ कि Sparsh Pension Portal को हमारे जितने भी पेंशनर्स हैं वो खुद से ऑपरेट करने लग जाए, क्योंकि जब वो खुद से ऑपरेट करेंगे ना तो आधा प्रॉब्लम तो ऐसे ही सॉल्व सॉल्व हो जाएगा, आपको उनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इस नंबर पे कॉल कीजिए और अपना जो आपका आईसी रेजिमेंटल जीपीएफ नंबर है, अपना जो डिटेल्स है वो उनको दीजिए, वो तुरंत आपको डेटा फेच करके बताएंगे। जैसे कुछ पेंशनर्स ऐसा मैसेज कर रहे हैं कि सितंबर का पेंशन का मैसेज ही नहीं मिला मुझे, तो आप उनको कॉल कीजिए, वो आपको बता देंगे। और ये ना सबसे सही तरीका है इधर उधर पूछने के अलावा, अदरवाइज आप हमें नीचे कमेंट कर ही सकते हैं, हम आपको उसका सॉल्यूशन देंगे। लेकिन देखिए हम बात कर रहे थे कि एरियर जो है वो पेंशनर को गलत मिल रहा है या कम मिल रहा है, तो उसका रूट कॉज क्या है, प्रॉब्लम कहाँ है, क्यों इस तरीके से हो रहा है। तो पहली चीज़ तो ये आप समझ गए कि डिसेबिलिटी पेंशन भी आपका OROP 2 के अकॉर्डिंग मिल रहा है, तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आता है, तो वहाँ पर हम कंप्लेन लॉन्च करेंगे Sparsh Pension Portal में। अब Sparsh Pension Portal में कंप्लेन कैसे लॉन्च करना है, लॉगिन करके, ये सारी चीज़ें तो मैंने आपको बता रखी है। इवन आप सीपी ग्राम में भी कंप्लेन लॉन्च कर सकते हैं, वो भी हमने प्रैक्टिकल बताया हुआ है कि आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके खुद से जा करके अपना कंप्लेन लॉन्च कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें तो हमने बता रखी है आपको, तो इसलिए कह रहा हूँ कि आप हमें फॉलो करके रखिए। एनीवे anyway, अभी देखिए अब ना एक दूसरा कारण जो सबसे इम्पॉर्टेंट कारण है, जैसे वो तो डिसेबिलिटी पेंशन वाला हो गया कि सर्विस एलिमेंट रिवाइज हो रहा है और डिसेबिलिटी पेंशन OROP 2 के अकॉर्डिंग जा रहा है, तो कंप्लेन लॉन्च कीजिए तभी जा करके वो सही होगा। दूसरा प्रॉब्लम है आपके PPO से रिलेटेड। देखिए जो PPO है ना, आपका PPO बनता कब है ये तो हम सबको पता है कि अगर आपके पेंशन में बदलाव हो रहा है, अब जैसे इस बार की अगर हम बात करें तो जाहिर सी बात है कि आपका पेंशन बढ़ रहा है तो PPO में चेंज होगा। जो PPO चेंज होता है उसी को हम Corrigendum PPO कहते हैं। तो Corrigendum PPO जब आपका बन रहा है तो वो प्रीवियस PPO के अकॉर्डिंग बनता है। और आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि अगर आपका प्रीवियस PPO में ही प्रॉब्लम रखा हुआ है तो फिर वो आगे वही प्रॉब्लम्स कंटिन्यू होता रहेगा। अब ये चीज़ें होती कैसे हैं, देखिए जो गलतियां, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि देखिए OROP जो पेंशनर को दिया जाता है ना, ये बहुत संघर्ष की चीज़ है, बहुत इसके ऊपर संघर्ष हुआ है, बहुत स्ट्रगल फेस करना पड़ा है तब जाकर के ये OROP अलॉट हुआ है। लेकिन अब प्रॉब्लम कहाँ पे है इस चीज़ को समझिए। प्रॉब्लम बेसिकली क्या है ना कि जब OROP मिला पेंशनर्स को तो जो विसंगतियाँ, जो कमियाँ, जो गलतियाँ OROP 1 में था उसको OROP 2 में रिपीट किया गया, सेम चीज़ें OROP 3 में भी रिपीट हो जा रहा है। और इसलिए बार बार विसंगतियां जितनी भी है, जितनी भी कमियां हैं, बहुत सारे लोग इसके ऊपर आवाज़ उठाते हैं, वेलफेयर सोसाइटी के लोग भी आवाज़ उठाते हैं, बहुत सारे कोर्ट केस चलते हैं, क्योंकि जब तक वो गलतियां नहीं सुधरेंगी तो फिर आगे का सॉल्यूशन नहीं हो सकता। तो अगर आपका ARREAR गलत मिल रहा है, आप अपना कैलकुलेशन कीजिए। देखिए ARREAR कैलकुलेट करना, आपका जो पेंशन मिल रहा है उसका कैलकुलेशन सबको हमने प्रैक्टिकली बताया हुआ है कि आप अपने रैंक के अकॉर्डिंग अपने जो आपका सर्विस पीरियड रहा है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, रैंक और सर्विस पीरियड के अकॉर्डिंग आप अपना ARREAR, अपना लाइक पेंशन खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं। सारे फार्मूलाज हमने आपको बताए हुए हैं। तो उन फार्मूलाज के अकॉर्डिंग जब आप कैलकुलेट करेंगे, अगर आपको ARREAR में गलत मिल रहा है तो सबसे पहला चीज़ तो आप अपना सर्विस एलिमेंट रिवाइज्ड और अपना लाइक डिसेबिलिटी पेंशन वाला पार्ट देखें, और दूसरी चीज़ है अपना PPO देखें। क्या PPO, अगर PPO में गड़बड़ी तो PPO को सही कराना पड़ेगा, और PPO सही होता है। इसके लिए आप पहले तो हेल्पलाइन नंबर पे ही कांटेक्ट कीजिए। मैं हमेशा सबको बोलता हूँ, सारे पेंशनर्स को, कि एक बार हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ से सॉल्यूशन 100% मिलेगा। और उसके बाद अगर आपका नहीं सॉल्यूशन मिल रहा है तो आप वहाँ से कंप्लेन लॉन्च कर सकते हैं और रिकॉर्ड ऑफिस से भी कांटेक्ट कर सकते हैं फॉर your PPO. तो ये अल्टीमेट सॉल्यूशन है। अब एक छोटी सी चीज़ और बता देता हूँ। देखिए जो सितंबर का महीना चल रहा है, बढ़ा हुआ ARREAR का मैसेज जो है वो सबको मिल रहा है। बढ़ा हुआ जो पेंशन है आपका OROP3 के अकॉर्डिंग जो रिवाइज्ड हो गया है उसका मैसेज ऑलमोस्ट सारे पेंशनर्स को जा रहा है। कुछ पेंशनर्स को अगर मैसेज नहीं आ रहा है तो आप वेट कर लीजिए, आप Sparsh Pension Portal में लॉगिन कीजिए। देखिए Sparsh Pension Portal में लॉगिन करना बहुत आसान है। Sparsh Pension Portal में लॉगिन कैसे करते हैं, जस्ट यहाँ पे लॉगिन बटन पे क्लिक किया, यूज़र नेम पासवर्ड दिया, यहाँ पर हम अपना कैप्चा कोड देंगे। जो कैप्चा कोड दीजिएगा, जैसे ही लॉगिन होइएगा आप अपना जा करके माई डॉक्यूमेंट्स में एक आपको ऑप्शन आ जाएगा Corrigendum PPO का, उसको डाउनलोड कीजिए। वहाँ पर आपका अगर Corrigendum PPO सही आ रहा है, मतलब कि OROP3 के अकॉर्डिंग रिवाइज हो रहा है, आपका वो चेंज हो गया है, तो it means कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे मैसेज आए ना आए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका बढ़ा हुआ पेंशन मिलेगा। लेकिन अगर Corrigendum PPO भी सही नहीं हुआ है और मैसेज भी नहीं आ रहा है तो भी नहीं घबराए, कुछ दिन और रुक जाए। हो सकता है कि आपको थोड़ा डिले होकर के जाए, लेकिन जाएगा, मिलना तो श्योर है अगर आप उस क्राइटेरिया के अंदर आते हैं। और जिनको मैसेजेस आ रहा है तो उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। अब तो सिचुएशन ये हो गया कि हमारे पास पेंशनर ऐसा बोलते हैं कि सर मैसेज तो आ गया है हमारे पास, मोबाइल फ़ोन में मैसेज रिसीव्ड है, बट जब हम Corrigendum PPO डाउनलोड करने जा रहे हैं, जैसा आपने बताया कि Sparsh Pension Portal पे लॉगिन करेंगे, अब माई डॉक्यूमेंट्स के सेक्शन में जाएंगे, Corrigendum PPO डाउनलोड करेंगे, तो वहाँ पर ना वो हमारा पुराना वाला इशू हो रहा है, तो वो थोड़ा सिस्टम में टाइम लेता है, थोड़ा सा अपडेट होने में टाइम लेगा। लेकिन जब मैसेज आ गया तो आप ऐसे भी एश्योर्ड रहिए, वो तो आपको मिलना ही मिलना है। अभी जो सितंबर का पेंशन आएगा वो बढ़ा हुआ ही मिलेगा। तो एनीवे ये सारे मैसेजेस जा रहे हैं 25 सितंबर से सभी लोगों को। आपको मैसेज मिला या नहीं मिला नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ARREAR आपको सही मिल रहा है या नहीं मिल रहा वो भी नीचे कमेंट करके बताइएगा।
गलत मिल रहा है, हमारे साथ शेयर कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके अकॉर्डिंग, आपके प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग हम उसको शॉर्ट आउट करेंगे। जाते जाते एक बात और जो कि है Life Certificate से रिलेटेड, हर वीडियो में बताता हूं मैं, क्योंकि देखिए हमारे पेंशन का मेन सोर्स क्या है, Life Certificate ही ना, जो हर साल अपडेट करना होता है। तो Life Certificate का स्टेटस जरूर चेक कीजिए और स्टेटस चेक करने के लिए आप Sparsh Pension Portal में लॉगिन करके भी चेक कर सकते हैं, बिना लॉगिन करे भी चेक कर सकते हैं। और जो हमारे फर्स्ट टाइम व्यूअर्स है, जो फर्स्ट टाइम हमें वीडियो देख रहे हैं, तो वो लोग भी जान ले कि देखिए अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से, मैं हमेशा कहता हूँ कि जिन पेंशनर्स का pension State Bank of India यानी कि एसबीआई बैंक से आता है, तो उनको तो वैसे भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि एसबीआई से जिन पेंशनर्स का पेंशन आता है ना, वो पेंशनर क्या है ना कि बेसिकली उनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, उनका एपीआई ऑटोमेटिक अपडेटेड है। यानी कि आप ना सीधे क्या करना है आपको कि जैसे बैंक से आप पेंशन अपना फिलअप करते थे, सेम वैसे ही आपको फिलअप करना है। और आपका जो बैंक में जब आप जाएंगे तो वो लोग आपका Life Certificate अपडेट करेंगे और वो जो वहाँ से अपडेट करेंगे वो आपके Sparsh Pension Portal पर शो हो जाएगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि इस, इस एसबीआई बैंक का एपीआई जो है वो एक्टिवेटेड है Sparsh Pension Portal के थ्रू। अदर बैंक से, जैसे पंजाब नेशनल बैंक से, कैनरा बैंक से, बैंक ऑफ इंडिया से, अलग अलग बैंक से अगर आपके पास पेंशन आता है तो वहाँ पर आपको या तो अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करके आप अपना Life Certificate सबमिट कर सकते हैं, या फिर Sparsh Pension Portal में लॉगिन करेंगे बायोमेट्रिक डिवाइस के थ्रू कर सकते हैं, या फिर मैनुअल Life Certificate भी सबमिट कर सकते हैं। जितने भी तरीके हैं, बहुत सारे तरीके हैं, आप खुद से ट्राई कीजिए बजाय किसी पे डिपेंडेंट होने के। आप जब अगर आप हमें फॉलो करते हैं तो मैं तो यही कहूँगा कि आप खुद से ट्राई कीजिए। एक दो बार थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा नो डाउट, लेकिन जब आप खुद से ट्राई करेंगे आप 110% अपना Life Certificate सबमिट कर सकते हैं। और एक बार सबमिट हो गया ना, फिर आपको ये दोबारा प्रॉब्लम नहीं होती। तो इन चीज़ों का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। दूसरी बात यह है कि अगर आप Life Certificate सबमिट कर दिया है तो उसको ये भी देखिएगा कि वो Sparsh Pension Portal से अपडेटेड है या नहीं है। अगर सब कुछ अपडेटेड है तो इट मीन्स कि आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यही फिलहाल कुछ अपडेट था। वैसे बिना लॉगिन किए हुए अगर आप Sparsh Pension Portal में अपना Life Certificate का स्टेटस देखना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए यहाँ पर ना आपको अलर्ट में मैसेज आता है, टू नो योर आइडेंटिफिकेशन और life certificate migration status click here. अब इस पर आप क्लिक करोगे तो ये यूनिक आइडेंटिफायर, Sparsh PPO नंबर, तो यहाँ पे यूनिक आइडेंटिफायर में आप अपना बैंक अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर अपना लाइक पर्सनल नंबर जो कि आईसी रेजिमेंटल जीपीएफ नंबर है, कैप्चा कोड देंगे, सर्च कीजिए, एक सेकंड के अंदर पूरा डेटा आता है, आपको सब बता देगा कि आपका ड्यू डेट क्या है। तो इन सब चीज़ों का, छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें। और अगर आपके मन में कोई सवाल है, किसी भी टाइप का क्वेश्चन है, क्वेरीज है, नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। साथ ही साथ अगर आप अपना कोई एडवाइस या सुझाव देना चाहते हैं हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए सलाम, दुआ, प्रणाम, सत श्री अकाल। कीप वॉचिंग, कीप स्माइलिंग। अपना और अपने साथ सबका ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।